प्रिय विद्यार्थियों, नमस्कार। आशा है कि आप स्वस्थ व प्रसन्न होंगे। हम ग्यारहवीं कक्षा के जीव विज्ञान विषय के नौवें अध्याय जैव अणु के अध्ययन के क्रम में पिछले सत्र में ये जान चुके हैं कि लगभग सभी एंजाइम प्रोटीन होते हैं। ये एंजाइम किसी अभिक्रिया को कैसे प्रभावित करते हैं, रासायनिक अभिक्रिया क्या होती है, एंजाइम की क्रियाविधि को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं, एंजाइम का नामकरण व वर्गीकरण कैसे किया जाता है, इसके अलावा सहकारक अर्थात कोफैक्टर आदि के विषय में जानने के लिए आइए आज हम इनका विस्तार से अध्ययन करेंगे। आज के सत्र के हमारे अधिगम उद्देश्य इस प्रकार हैं: रासायनिक अभिक्रिया का अध्ययन करना, एंजाइम द्वारा उच्च दर से रासायनिक रूपांतरण का अध्ययन करना, एंजाइम क्रिया की प्रकृति को समझना, एंजाइम की क्रियाविधि को प्रभावित करने वाले कारकों का अध्ययन करना, एंजाइम का नामकरण व वर्गीकरण करना, सहकारक कोफैक्टर का अध्ययन करना, छात्रों में कला कौशल, वैज्ञानिक दृष्टिकोण, जिज्ञासु प्रवृत्ति और अवलोकन कौशल का विकास करना। इसके साथ साथ जीव विज्ञान के अध्ययन में अर्जित ज्ञान को दैनिक जीवन में सहसंबंधित करने के लिए, उसको अनुपयोग में लाने के लिए भी हम आपसे अपेक्षा करेंगे। सबसे पहले यह समझ लेना आवश्यक है कि रासायनिक अभिक्रिया होती क्या है। रासायनिक यौगिकों में दो तरह के परिवर्तन होते हैं। पहला भौतिक परिवर्तन, जिसमें बिना बंध के टूटे हुए यौगिक के आकार तथा द्रव्य की अवस्था में परिवर्तन होता है, जैसे बर्फ का पिघलकर पानी में परिवर्तित होना या पानी का वाष्प में बदलना। रूपांतरण के समय बंधों का टूटना व नए बंधों का निर्माण होना ही रासायनिक अभिक्रिया होती है। उदाहरण के लिए बेरियम हाइड्रोक्साइड गंधक के अम्ल से क्रिया कर बेरियम सल्फेट व पानी बनाता है। यह एक अकार्बनिक रासायनिक अभिक्रिया है। ठीक इसी प्रकार स्टार्च का जल अपघटन द्वारा ग्लूकोज में बदलना एक कार्बनिक रासायनिक अभिक्रिया है। भौतिक या रासायनिक अभिक्रिया की दर का सीधा संबंध इकाई समय में बनने वाले उत्पाद से होता है। इसे हम इस प्रकार प्रदर्शित कर सकते हैं, यदि दिशा निर्धारित हो तो इस दर को वेग भी कहते हैं। भौतिक व रासायनिक प्रक्रियाओं की दर अन्य कारकों के साथ साथ तापक्रम द्वारा प्रभावित होती है। एक सर्वमान्य नियम के अनुसार प्रत्येक 10 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान के बढ़ने या घटने पर अभिक्रिया की दर क्रमशः द्विगुणित या आधी हो जाती है।
उत्प्रेरित अभिक्रियाएं अनुत्प्रेरित अभिक्रियाओं की अपेक्षा उच्च दर से संपन्न होती हैं। किसी एंजाइम द्वारा उत्प्रेरित अभिक्रिया की दर बिना उत्प्रेरण के संपन्न होने वाली अभिक्रिया से बहुत अधिक होती है। उदाहरण के लिए कार्बन डाइऑक्साइड व जल की अभिक्रिया में कार्बनिक अम्ल का बनना। यह अभिक्रिया बहुत मंद गति से होती है, जिसमें एक घंटे में कार्बनिक अम्ल के 200 अणुओं का निर्माण होता है। लेकिन इस अभिक्रिया में कोशिका द्रव्य में उपस्थित एंजाइम कार्बनिक एनहाइड्रेज की उपस्थिति में तीव्र गति से संपन्न होती है, जिससे कार्बनिक अम्ल के 6 लाख अणु प्रति सेकंड बनते हैं। आपने देखा कि एंजाइम ने इस क्रिया की दर को 10 लाख गुना बढ़ा दिया। एंजाइम की यह शक्ति वास्तव में अविश्वसनीय नहीं लगती है, लेकिन ऐसा वास्तव में होता है। हजारों प्रकार के एंजाइम होते हैं जो विशेष प्रकार की रासायनिक व उपापचयीय अभिक्रियाओं को प्रेरित करते हैं, उत्प्रेरित करते हैं। बहुचरणीय रासायनिक अभिक्रियाओं में जहां प्रत्येक चरण एक ही जटिल एंजाइम या विभिन्न प्रकार के एंजाइम से उत्प्रेरित होती है, उन्हें उपापचयीय पथ कहते हैं। जैसे उदाहरण के लिए ग्लूकोज से पायरुविक अम्ल का निर्माण एक रासायनिक पथ द्वारा होता है, जिसमें 10 विभिन्न प्रकार के एंजाइम उपापचयी अभिक्रिया को उत्प्रेरित करते हैं। इस अवस्था में आपको जान लेना चाहिए कि एक ही उपापचयी पथ एक या दो अतिरिक्त अभिक्रियाओं के द्वारा विभिन्न प्रकार के उपापचयी उत्पाद बनाते हैं। हमारी कंकाली पेशियों में अनाक्सी स्थिति में लैक्टिक अम्ल का निर्माण होता है, जबकि सामान्य ऑक्सी स्थिति में पायरुविक अम्ल का निर्माण होता है। खमीर में किण्वन के दौरान इसी उपापचयी पथ द्वारा इथेनॉल अर्थात अल्कोहल का निर्माण होता है। अतः हम कह सकते हैं कि विभिन्न दिशाओं में विभिन्न प्रकार के उत्पाद का निर्माण संभव है। इसे समझने के लिए एंजाइम के बारे में थोड़ा विस्तार से जानना पड़ेगा। सक्रिय स्थल के बारे में हम पहले ही समझ चुके हैं। रासायनिक या उपापचयीय रूपांतरण एक अभिक्रिया होती है। जो रसायन उत्पाद में रूपांतरित होता है उसे क्रियाधार या सबस्ट्रेट कहते हैं। एंजाइम एक सक्रिय स्थल सहित एक त्रिविम संरचना की प्रोटीन है जो क्रियाधार को अर्थात सबस्ट्रेट को उत्पाद में, प्रोडक्ट में बदलता है। सांकेतिक रूप से इसे हम इस प्रकार चित्रित कर सकते हैं। क्रियाधार, जिसको हम एस से प्रतिरूपित करते हैं, एंजाइम के सक्रिय स्थल जो कि दरार या पुटिका के रूप में होता है से जुड़ जाता है। क्रियाधार अर्थात एस सक्रिय स्थल की ओर जाते हैं।
इस प्रकार आवश्यक एंजाइम क्रियाधार सम्मिश्र अर्थात एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स का अविकल्पीय निर्माण होता है। ई एंजाइम को प्रदर्शित करता है। इस समूह का निर्माण एक अल्पकालिक घटना है। क्रियाधार एंजाइम के सक्रिय स्थल से जुड़ने की अवस्था में क्रियाधार की नई संरचना का निर्माण होता है, जिसे संक्रमण अवस्था संरचना कहते हैं। इसके बाद शीघ्र ही प्रत्याशित बंध के टूटने या बनने के उपरांत सक्रिय स्थल से उत्पाद अवमुक्त होता है। दूसरे शब्दों में क्रियाधार की संरचना उत्पाद की संरचना में रूपांतरित हो जाती है। रूपांतरण का यह पथ तथाकथित संक्रमण अवस्था के द्वारा होता है। स्थायी क्रियाधार व उत्पाद के बीच में बहुत सारी रूपांतरित संरचनात्मक अवस्था हो सकती है। इस कथन का आशय यह है कि बनने वाली सभी मध्यवर्ती संरचनात्मक अवस्था अस्थायी होती है। स्थायित्व का संबंध अणु की ऊर्जा अवस्था या संरचना से जुड़ा होता है। यदि हम इसे चित्रात्मक लेखा चित्र के रूप में प्रदर्शित करें तो यह स्क्रीन पर प्रदर्शित चित्र के अनुरूप होगा। इस चित्र में आप देखिए, वाई अक्ष अंतर्निहित ऊर्जा अंश को व्यक्त करता है, जबकि एक्स अक्ष संरचनात्मक रूपांतरण की वह अवस्था जिसका निर्माण मध्यवर्ती संरचना द्वारा होता है की प्रगति को व्यक्त करता है। क्रियाधार सबस्ट्रेट या एस व उत्पाद प्रोडक्ट या पी के बीच ऊर्जा स्तर में अंतर ध्यान देने योग्य है। यदि उत्पाद का ऊर्जा स्तर क्रियाधार से नीचे स्तर का है तो अभिक्रिया बाह्य ऊष्मीय होती है, अर्थात इस अवस्था में उत्पाद निर्माण हेतु ऊर्जा आपूर्ति अर्थात गर्म करने की आवश्यकता नहीं होती है। और यदि उत्पाद का ऊर्जा स्तर क्रियाधार से उच्च स्तर का है तो अभिक्रिया अंतः ऊष्मीय होती है, अर्थात इस अवस्था में उत्पाद निर्माण हेतु ऊर्जा आपूर्ति अर्थात गर्म करने की आवश्यकता होती है। फिर भी चाहे वह बाह्य ऊष्मीय हो या स्वतः प्रवर्तित अभिक्रिया या अंतःऊष्मीय या ऊर्जा आवश्यक अभिक्रिया हो, क्रियाधार को उच्च ऊर्जा अवस्था का संक्रमण अवस्था में गुजरना होता ही है। क्रियाधार व संक्रमण अवस्था के बीच औसत ऊर्जा के उत्पाद अंतर को सक्रियण ऊर्जा या एक्टिवेशन एनर्जी कहते हैं। एंजाइम ऊर्जा अवरोध को घटाकर क्रियाधार से उत्पाद के आसान रूपांतरण में सहयोग करता है।
ये किस प्रकार होता है, आइए इसे समझने का प्रयास करते हैं। देखिए, प्रत्येक एंजाइम ई के अणु में क्रियाधार बंधन स्थल मिलता है, जो क्रियाधार एस से बंधकर सक्रिय एंजाइम क्रियाधार सम्मिश्र ई एस का निर्माण करता है। यह सम्मिश्र अल्पावधि का होता है, जो उत्पाद अर्थात प्रोडक्ट एवं अपरिवर्तित एंजाइम में विघटित हो जाता है। इसके पूर्व मध्यावस्था के रूप में एंजाइम उत्पाद अर्थात ईपी एंजाइम प्रोडक्ट जटिल का निर्माण होता है। एंजाइम क्रियाधार जटिल ईएस का निर्माण उत्प्रेरण के लिए आवश्यक होता है। एंजाइम क्रिया के उत्प्रेरक चक्र को हम इस प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं। सर्वप्रथम क्रियाधार सक्रिय स्थल में व्यवस्थित होकर एंजाइम के सक्रिय स्थल से बन जाता है। फिर बंधने वाला क्रियाधार एंजाइम के आकार में इस प्रकार से बदलाव लाता है कि क्रियाधार एंजाइम से मजबूती से बन जाता है। तत्पश्चात एंजाइम का सक्रिय स्थल अब क्रियाधार के काफ़ी समीप होता है, जिसके परिणाम स्वरूप क्रियाधार के रासायनिक बंध टूट जाते हैं और नए एंजाइम उत्पाद जटिल का निर्माण होता है। अंत में एंजाइम नवनिर्मित उत्पाद को अवमुक्त करता है, वह एंजाइम स्वतंत्र होकर के क्रियाधार के दूसरे अणु से बंधने के लिए तैयार हो जाता है। इस प्रकार पुनः उत्प्रेरक चक्र प्रारंभ हो जाता है। विद्यार्थियों, क्या एंजाइम की क्रियाशीलता भी प्रभावित हो सकती है? आइए देखते हैं। जो कारक प्रोटीन की तृतीयक संरचना को परिवर्तित करते हैं, वे एंजाइम की सक्रियता को भी प्रभावित करते हैं, जैसे तापक्रम, पीएच, क्रियाधार की सांद्रता में परिवर्तन या किसी विशिष्ट रसायन का एंजाइम से बंधन उसकी प्रक्रिया को नियंत्रित करते हैं। एंजाइम सामान्यतः तापक्रम व पीएच के लघु परिसर में कार्य करते हैं। प्रत्येक एंजाइम की अधिकतम क्रियाशीलता एक विशेष तापक्रम व पीएच पर ही होती है, जिसे क्रमशः इष्टतम तापक्रम व इष्टतम पीएच कहते हैं। इस इष्टतम मान के ऊपर या नीचे होने से क्रियाशीलता घट जाती है। निम्न तापक्रम एंजाइम को अस्थायी रूप से निष्क्रिय अवस्था में सुरक्षित रखता है, जबकि उच्च तापक्रम एंजाइम की क्रियाशीलता को समाप्त कर देता है, क्योंकि उच्च तापक्रम एंजाइम के प्रोटीन को विकृत कर देता है।
क्रियाधार की सांद्रता के बढ़ने के साथ साथ पहले तो एंजाइम क्रिया की गति बढ़ती है। अभिक्रिया अंततोगत्वा सर्वोच्च गति प्राप्त करने के बाद क्रियाधार की सांद्रता बढ़ने पर भी अग्रसर नहीं होती है। जानते हैं ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि एंजाइम के अणुओं की संख्या क्रियाधार के अणुओं से कहीं कम होती है और इन अणुओं से एंजाइम के संतृप्त होने के बाद एंजाइम का कोई भी अणु क्रियाधार के अतिरिक्त अणुओं से बंधन करने के लिए मुक्त नहीं बचता है। किसी भी एंजाइम की क्रियाशीलता विशिष्ट रसायनों की उपस्थिति में संवेदनशील होती है, जो एंजाइम से बनते हैं। जब रसायन का एंजाइम से बंधने के उपरांत इसकी क्रियाशीलता बंद हो जाती है तो इस प्रक्रिया को संदमन या इनहिबिशन और उस रसायन को संदमक या इनहिबिटर कहते हैं। जब संदमक अपनी आणविक संरचना में क्रियाधार से काफ़ी समानता रखता है और एंजाइम की क्रियाशीलता को संदमित करता हो तो इसे प्रतिस्पर्धात्मक संदमन अर्थात कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन कहते हैं। संदमक की क्रियाधार से निकटतम संरचनात्मक समानता के फलस्वरूप यह क्रियाधार से एंजाइम के क्रियाधार बंधक स्थल से बनते हुए प्रतिस्पर्धा करता है। परिणाम स्वरूप क्रियाधार क्रियाधार बंधक स्थल से बंध नहीं पाता। इसके फलस्वरूप एंजाइम क्रिया मंद पड़ जाती है। उदाहरण के लिए सक्सीनिक डिहाइड्रोजिनेज का मेलोनेट द्वारा संदमन, जो संरचना में क्रियाधार सक्सीनेट से निकट की समानता रखता है। ऐसे प्रतिस्पर्धी संदमकों का अक्सर उपयोग जीवाणु जन्म रोग जनकों अर्थात बैक्टीरियल पैथोजेंस के नियंत्रण के लिए किया जाता है। हजारों एंजाइमों की खोज की जा चुकी है, विलगन व अध्ययन किया जा चुका है। अतः इनका वर्गीकरण व नामकरण नितांत आवश्यक हो गया है। एंजाइम द्वारा विभिन्न अभिक्रिया के उत्प्रेरण के आधार पर इन्हें विभिन्न समूहों में वर्गीकृत किया गया है। एंजाइम को छह वर्गों में और प्रत्येक वर्ग को चार से तेरह उपवर्गों में विभाजित किया गया है। इनका नामकरण चार अंकीय संख्या पर आधारित है। ऑक्सीडोरिडक्टेज डिहाइड्रोजिनेज, ये एंजाइम जैसा कि चित्र में दिखाया गया है, इस एंजाइम में जो दो क्रियाधारकों एस व एस प्राइम के बीच ऑक्सी अपचयन को उत्प्रेरित करते हैं। दूसरा एंजाइम ट्रांसफरेजेस, एंजाइम क्रियाधारकों के एक जोड़े एस व एस प्राइम के बीच एक समूह अर्थात हाइड्रोजन के अतिरिक्त के स्थानांतरण को उत्प्रेरित करते हैं। जैसे एस जी जो कि लाल रंग से दिखाया गया है प्लस एस वन, इससे जो हमको प्रोडक्ट या उत्पाद मिलता है वो S plus S one G यानी कि लाल रंग से दिखाया गया है, ये उत्पाद हमको प्राप्त होते हैं। तो आप ध्यान से देखिए कि जो जी पहले एस के साथ जुड़ा था वो अब एस वन के साथ जुड़ गया है, ये प्रोडक्ट में दिखाई दे रहा है। अगला एंजाइम है hydrolases. Enzyme ester, ether, peptide, glycosidic, carbon carbon, carbon halide या फास्फोरस नाइट्रोजन बंधों का जल अपघटन करते हैं। लाइजेजेस नाम के एंजाइम जल अपघटन के अतिरिक्त विधि द्वारा एंजाइम क्रियाधारकों से समूहों के अलग होने को उत्प्रेरित करते हैं, जिसके फलस्वरूप द्विबंधों का निर्माण होता है। आइसोमेरेजेस वे सभी एंजाइम जो प्रकाशीय, ज्यामितीय व स्थितीय समावयवों के अंतर रूपांतरण को उत्प्रेरित करते हैं और लाइगेजेस एंजाइम दो यौगिकों के आपस में जुड़ने को उत्प्रेरित करते हैं, जैसे एंजाइम जो carbon oxygen, carbon sulphur, carbon nitrogen व फास्फोरस ऑक्सीजन बंधों के निर्माण के लिए उत्प्रेरित करते हैं। एंजाइम एक या अनेक बहुपेप्टाइड श्रृंखलाओं से मिलकर बना होता है। फिर भी कुछ स्थितियों में इतर प्रोटीन अवयव, जिसे हम सहकारक कहते हैं, एंजाइम से बंधकर उसे उत्प्रेरक सक्रिय बनाते हैं। इन उदाहरणों में एंजाइम के केवल प्रोटीन भाग को एपोएंजाइम कहते हैं। ये सहकारक तीन प्रकार के होते हैं: प्रोस्थेटिक समूह, सह एंजाइम और धातु आयन। प्रोस्थेटिक समूह कार्बनिक यौगिक होते हैं और यह अन्य सहकारकों से इस रूप में भिन्न होते हैं कि ये एपोएंजाइम से दृढ़ता से बंधे होते हैं। उदाहरण के लिए एंजाइम पेरोक्सीडेज व कैटलेज जो हाइड्रोजन पेरोक्साइड को ऑक्सीजन व पानी में विखंडित करते हैं।
हीम प्रोस्थेटिक वह समूह होता है जो एंजाइम के सक्रिय स्थल से जुड़ा होता है। सह एंजाइम भी कार्बनिक यौगिक होते हैं और इनका संबंध एपोएंजाइम से अस्थायी होता है, जो सामान्यतया उत्प्रेरण के दौरान बनता है। सह एंजाइम विभिन्न एंजाइम उत्प्रेरित अभिक्रियाओं में सहकारक के रूप में कार्य करते हैं। अनेक सह एंजाइम का मुख्य रासायनिक अवयव विटामिन्स होते हैं, जैसे सह एंजाइम निकोटिनामाइड एडेनिन डाइन्यूक्लियोटाइड, जिसको हम संक्षेप में NAD, अंग्रेजी के NAD से निरूपित करते हैं। निकोटिनामाइड एडेनिन डाइन्यूक्लियोटाइड फॉस्फेट, इसे हम संक्षेप में अंग्रेजी के NADP अल्फ़ाबेट से निरूपित करते हैं। ये विटामिन नियासिन से जुड़े होते हैं। धातु आयन, कई एंजाइम की क्रियाशीलता हेतु धातु आयन की आवश्यकता होती है, जो सक्रिय स्थल पर पार्श्व श्रृंखला से समन्वयन बंध बनाते हैं। वह उसी समय एक या एक से अधिक समन्वय बंध द्वारा क्रियाधारकों से जुड़े होते हैं, जैसे प्रोटोलिटिक एंजाइम कार्बोक्सीपेप्टिडेज से जिंक एक सहकारक के रूप में जुड़ा होता है। एंजाइम से यदि सहकारक को अलग कर दिया जाए तो उनकी उत्प्रेरक क्रियाशीलता समाप्त हो जाती है। इससे स्पष्ट है कि एंजाइम की उत्प्रेरक क्रियाशीलता हेतु ये सहकारक निर्णायक भूमिका अदा करते हैं। प्रिय विद्यार्थियों, आज हमने एंजाइम के बारे में विस्तार से चर्चा की है। आइए उसकी एक बार पुनरावृत्ति कर लेते हैं। रासायनिक रूपांतरण के समय बंधों का टूटना व नए बंधों का निर्माण होना ही रासायनिक अभिक्रिया होती है। अनेक प्रकार के एंजाइम होते हैं जो विशेष प्रकार की रासायनिक व उपापचयीय अभिक्रियाओं को उत्प्रेरित करते हैं। किसी एंजाइम द्वारा उत्प्रेरित अभिक्रिया की दर बिना उत्प्रेरण के संपन्न होने वाली अभिक्रिया से बहुत अधिक होती है। यदि उत्पाद का ऊर्जा स्तर क्रियाधार से नीचे स्तर का है तो अभिक्रिया बाह्य ऊष्मीय होती है, और यदि उत्पाद का ऊर्जा स्तर क्रियाधार से उच्च स्तर का है तो अभिक्रिया अंतः ऊष्मीय होती है। क्रियाधार व संक्रमण अवस्था के बीच औसत ऊर्जा के उत्पाद अंतर को सक्रियण ऊर्जा या एक्टिवेशन एनर्जी कहते हैं। तापक्रम, पीएच, क्रियाधार की सांद्रता में परिवर्तन या किसी विशिष्ट रसायन का एंजाइम से बंधन एंजाइम की सक्रियता को प्रभावित करते हैं। एंजाइम द्वारा विभिन्न अभिक्रिया के उत्प्रेरण के आधार पर उन्हें छह वर्गों व प्रत्येक वर्ग को चार से तेरह उपवर्गों में विभाजित किया गया है, जिनका नामकरण चार अंकीय संख्या पर आधारित है। एंजाइम एक या अनेक बहुपेप्टाइड श्रृंखलाओं से मिलकर बना होता है। फिर भी कुछ स्थितियों में इतर प्रोटीन अवयव, जिसे हम सहकारक कहते हैं, एंजाइम से बंधकर उसे उत्प्रेरक सक्रिय बनाते हैं। इन उदाहरणों में एंजाइम के केवल प्रोटीन भाग को एपोएंजाइम कहते हैं। प्रिय विद्यार्थियों, अब जैव अणु से संबंधित कुछ प्रश्न आपके अभ्यास के लिए। पहला प्रश्न, एंजाइम क्या है? दूसरा, एंजाइम के महत्वपूर्ण गुणों का वर्णन कीजिए। तीसरा, निम्नलिखित को परिभाषित करें। सक्रियण ऊर्जा, एपोएंजाइम, सहकारक और प्रतिस्पर्धात्मक संदमन। अगला प्रश्न है, अंतः ऊष्मीय एवं बाह्य ऊष्मीय अभिक्रिया में अंतर स्पष्ट करें। फिर एक प्रश्न है, एंजाइम की क्रियाविधि को प्रभावित करने वाले विभिन्न कारकों का उदाहरण सहित वर्णन करें। अगला प्रश्न, एंजाइम के वर्गीकरण का क्या आधार है, स्पष्ट करें। प्रिय विद्यार्थियों, आज के सत्र में हमने एंजाइम का विस्तृत अध्ययन किया है। हम अपेक्षा करेंगे आप उसका पाठन करें, मनन करें, चिंतन करें और स्वाध्याय करते रहें। इससे आप अपने उद्देश्य की पूर्ति में सफल हो सकेंगे। ऐसी हमारी शुभकामनाएं हैं। शीघ्र ही किसी नए विषय पर आपसे पुनः मिलेंगे। धन्यवाद।